Hello and welcome to Yadnya Investment Academy. मेरा नाम है श्रेणिक भंडारी और आज के इस वीडियो में हम एक small cap consumer durables company के बारे में बात करेंगे और उस कंपनी का नाम है एम्बर एंटरप्राइजेस। लेकिन कंपनी के बारे में जानने से पहले हम इस इंडस्ट्री के बारे में थोड़े कुछ डेटा पॉइंट समझ लेते हैं कि कैसे कंज्यूमर ड्यूरेबल्स का फ्यूचर आगे जाके पैन आउट हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, अभी हम एक सेक्टरल चार्ट देखेंगे कि कौन से सेक्टर ने कैसा परफॉर्म किया है सिंस 2009। सो, अगर हम देखें 2009 में अगर 100 रुपीज़ किसी ने इन्वेस्ट किए रहते इन Nifty Consumer Durables तो उसकी वैल्यू थर्टी सॉरी थ्री थाउजेंड हो जाती, यानी कि थर्टी टाइम्स जो हमारा पैसा होता वो उसका वैल्यू थर्टी टाइम्स हो जाता। एंड सिमिलरली 2014 में अगर किसी ने ये इन्वेस्टमेंट की होती तो उसकी वैल्यू एट एट टाइम्स हो जाती, that is almost seven ninety seven rupees. So ये दोनों ही टाइम फ्रेम्स लाइक 2009 से लेके 2023 एंड 2014 से लेके 2023 में Consumer Durables का जो सेक्टोरल परफॉर्मेंस था वो सबसे बेस्ट रहा था। लेकिन अगर वही चीज़ हम 2021 से देखें तो Consumer Durables ने सबसे one it is one of the under performing sectors. So hundred rupees invested in 2021 would just have been 156.5 rupees. So consumer durables अभी तक के काफ़ी ज़्यादा अंडर परफॉर्म करे, specially in the post post Covid period. So ये Consumer Durables का जो अंडर परफॉर्मेंस था that was clearly linked to the raw material price inflation. Covid के बाद कई सारी uh, जो इंपॉर्टेंट Raw Materials है इस इंडस्ट्री के लिए उनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा शूटअप हो गई थी। कुछ कुछ Raw Materials की प्राइसेस तो टू और थ्री टाइम्स भी बढ़ चुकी थी। लेकिन अभी जो ओवरऑल सिनेरियो है वो एक Consumer Durables के फेवर में जाता हुआ दिख रहा है। If you see what are the current prices of these key raw materials, and अगर हम इनको कोविड के पीक से देखें, मतलब लास्ट थ्री फोर इयर्स में जो पीक ये प्राइसेस गए थे वहाँ से देखें तो कॉपर के प्राइसेस में 19% का करेक्शन आया है। सो, जो 851 रुपीज़ पर केजी का कॉपर हो गया था वो ऑलमोस्ट 687 रुपीज़ पे आ गया इन जैन 2024। एंड सिमिलरली अगर हम एल्यूमिनियम की बात करें तो एल्यूमिनियम में 35% का करेक्शन यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है, that is a substantial correction. फिर भी अभी जो प्राइसेस है वो प्री कोविड लेवल से या uh, जो जो पुराना uh, अगर हम टाइम्स देखें तो उस टाइम से अभी भी एलिवेटेड प्राइसेस पे ये Raw Materials चल रहे हैं। ब्रेंट क्रूड ब्रेंट क्रूड भी एक इंपॉर्टेंट Raw Material है, तो ब्रेंट क्रूड के जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस है that is also corrected by around 42%। And उसके साथ जो एच है तो हाई डेंसिटी पॉलीइथिलीन या पॉलीप्रोपिलीन, तो इनकी प्राइसेस भी काफ़ी करेक्ट हुई है। 31% का करेक्शन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है and these prices are somewhat in the range of the pre Covid levels. तो ये सारे जो रॉ मटेरियल्स है तो इनमें हमें देखने को मिल सकता है कि एक जो करेक्शन है वो काफ़ी हेल्दी है एंड जब प्राइसेस अगर नॉर्मलाइज लेवल पे आ गए और एक जगह पे स्टेबल हो जाती है तो जो Consumer Durables कंपनीज है उनके लिए ये एक बेनिफिशियल एस्पेक्ट हो सकता है। तो अब हम बात करेंगे एम्बर एंटरप्राइजेस की। सो एम्बर एंटरप्राइजेस एक स्मॉल कैप कंपनी है जिस जो प्रीडोमिनेंटली रूम एसीज या रूम एयर कंडीशनिंग के सेगमेंट में ऑपरेट करती है। अगर हम कंपनी के रेवेन्यू एंड EBITDA mix की बात करें तो लगभग 72% revenue of Amber Enterprises comes from the consumer durable segment. उसके साथ साथ कंपनी के दो और सेगमेंट्स भी है, one is the electronics division and the third division is the railways and mobility division. तो ये तीनों सेगमेंट में कंपनी काम करती है। अगर हम EBITDA mix देखें तो Consumer Durable से 72% का रेवेन्यू आ रहा था, लेकिन एबिडा में उसका कंट्रीब्यूशन 61% का है। एंड वहीं हम रेलवेज़ की बात करें तो जो जो सेगमेंट सिर्फ 9% का रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट कर रहा है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट का एबिडा जनरेट कर रहा है for the company on the consolidated level. So ये जो रेलवे का uh, सबसे लेटेस्ट सेगमेंट जो है वो रेलवे में ही uh, इस कंपनी ने फोरे किया था। अराउंड 2019 में ये कम, ये सेगमेंट में कंपनी ने अपना फोरे किया एंड वहाँ से अभी तक के 27% का प्रॉफिट्स ये सेगमेंट से हमें ये कंपनी को मिल रहे हैं। अगर हम सेगमेंट्स की बात करें कि क्या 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 प्रोडक्ट्स बनाती है, ये एक्चुअली कंपनी काम कैसे करती है, तो जो इनका मेन सेगमेंट है Consumer Durables Division, इसमें ये कंपनी रूम एसीज बनाती है एंड रूम एसी कंपोनेंट्स भी बनाती है। सो, अगर कोई एसी कंपनी है, फॉर एग्जांपल लॉयड है, वर्लपूल है, एलजी है, डाइकिन है, तो ये सारी कंपनीज एम्बर एंटरप्राइजेस के पास आती है एंड वो बोलती है कि हमें आप अपना पूरा प्रोडक्ट हमारा हमारे लिए आप डेवलप करो, that is from designing to packaging. तो पूरा कंस्ट्रक्ट पूरा जो मैन्युफैक्चरिंग है वो एम्बर एंटरप्राइजेस करेगा एंड uh, उसे B2B business में B2B सेल करेगा to these companies, to these brands, and वो फिर uh, ये ब्रांड्स हम हम जैसे कंज्यूमर्स को आके अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं। uh, इसके अलावा अगर किसी कंपनी का खुद का इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग है लेकिन वो कंपोनेंट्स नहीं बनाता है, तो वो एसी में लगने वाले जो कंपोनेंट्स है वो एम्बर एंटरप्राइजेस बनाता है। तो वो एसी का जो वैल्यू चेन है उसमें सबसे ज़्यादा backward integrated कंपनी है एम्बर एंटरप्राइजेस। सो ये लोग एसी भी बना रहे हैं एंड एसी के कंपोनेंट्स भी बना रहे हैं। उसके साथ साथ कंपनी ने नॉन आरएसी या non room air conditioning components में भी फोरे किया, जहाँ पे वो refrigerators, washing machine, microwave, water purifiers जैसे कई सारे Consumer Durables में ये लोग अपने एप्लीकेशन अपने प्रोडक्ट्स यहाँ पे कंपोनेंट सप्लाई करते हैं। उसके साथ साथ कंपनी इंजेक्शन मोल्डिंग में भी काम करती है एंड इस सेगमेंट में कंपनी के पास 23 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ भी है। Moving on to the next segment that is the electronics division. So company ने अपना जो जो इनका एक्सपोजर था टुवर्ड्स Consumer Durables उसको कम करने के लिए एंड साथ ही साथ backward integration में जाने के लिए Electronics Division में फोरे किया। सो कंपनी ने पीसीबीएस में सबसे पहले फोरे किया। So what are PCBS? तो हम किसी भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम देखें तो उसमें एक ग्रीन कलर की चिप होती है, that is printed circuit board, और उस पर जो छोटे छोटे कंपोनेंट्स हम देख सकते हैं। सो ये जो कंपोनेंट्स लगाने के बाद जो पूरा सेट बनता है उसे हम कहते हैं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड असेंबलीज। तो जो Amber Enterprises है वो पीसीबीएस बनाते हैं for multiple kinds of products. So AC में तो है ही, that is their backward integration part. उसके साथ साथ वो microwave, refrigerators, televisions, fans, small appliances, ऐसे कई सारी अपने इंडस्ट्रीज़ में ये लोग पीसीबीएस सप्लाई कर रहे हैं। उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक्स में कंपनी राउटर्स वगैरह ऐसे कई सारे इक्विपमेंट जो टेलीकॉम इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं वो भी यहाँ पे बना रही है। एंड जो smart watches and smart wearables है वो भी यहाँ पे कंपनी बना रही है। इनफैक्ट नॉइज़ ये जो ब्रांड है आप सभी जानते होंगे इस ब्रांड के बारे में, तो नॉइज़ के साथ इन्होंने रिसेंटली एक जेवी की है जिसके अंडर नॉइज़ का जो प्रोडक्शन रहेगा वो Amber Enterprises के थ्रू वो लोग करने वाले हैं। तो उसमें smart watches, Bluetooth speakers and जो ईयरबड एयरबड्स जो हम बोलते हैं या वायरलेस ईयरफोन्स जो होते हैं, तो वो सारे आइटम्स यहाँ पे Amber Enterprises मैन्युफैक्चर कर रहा है। एंड इस सेगमेंट में कंपनी के पास चार मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है across the country. Next and the last segment of Amber Enterprises is the railway sub systems and mobility division. So railway sub systems वाला जो ये डिवीजन है इसमें कंपनी रेलवे के लिए और बसेस जो इलेक्ट्रिक बसेस वगैरह होती है उनके लिए एयर कंडीशनिंग के सिस्टम्स बनाती है। एंड उसके अलावा कंपनी ने और भी चीज़ें यहाँ पे फोरे करी है। तो ट्रेडिशनली इन्होंने जो एक्विजिशन किया था एक 2019 में, उसके थ्रू कंपनी को ये रेलवे का जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो वो मिला था। तो वहाँ पे कंपनी के पास coach ACs, salon ACs and cabin ACs थे। उसके बाद कंपनी ने डोर्स वगैरह बनाने लगे, फिर गैंगवेज बनाए एंड फिर उसके बाद कई सारे दूसरे इक्विपमेंट्स भी कंपनी बनाने लगी। जो रेलवेज़ के साथ साथ बसेस के लिए भी अपने प्रोडक्ट्स केटर करती है। फिर डिफेंस हो गया, टेलीकॉम इंडस्ट्रीज़ हो गई, डेटा सेंटर्स हो गए, यहाँ पे रेफ्रिजरेशन एंड कोल्ड स्टोरेज जो होते हैं वहाँ पे कंपनी अपने कंपोनेंट सप्लाई कर रही है। सो ओवरऑल अभी यहाँ पे एक ही मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है that is situated in the northern India. And इसके अलावा कंपनी ने टीटागढ़ रेल सिस्टम्स जो कंपनी है, ये एक और लिस्टेड कंपनी है, उनके साथ रिसेंटली एक टाई अप किया जिसके वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर मिलने वाला है because the products that they are adding are in addition to what they were serving existingly. And इस जो टीटागढ़ के साथ इनका जो फोरे, इनका जो जेवी हुआ है उससे इनको जो इंटरनेशनल मार्केट्स है वहाँ पे भी ये लोगों को एक प्रेजेंस मिलने वाला है because they are investing in the European markets, तो वहाँ से भी वो एडिशनल रेवेन्यू स्ट्रीम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इन तीनों ही सेगमेंट्स के अगर हम EBITDA मार्जिन्स की बात करें तो EBITDA margins in consumer durables have been in the range of around six percent और जो Electronics Division है वो around four four to five percent के बीच में रेंज करते हैं। Uh, लेकिन यहीं पे जो रेलवे का डिवीजन है, this division is actually the margin driver for the company. तो ये सबसे रिसेंट एक्विजिशन है एंड यहाँ पे कंपनी का गाइडेंस भी ऐसा ही है कि ऑलमोस्ट फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट से ये कम ये सेगमेंट तो ग्रो कर ही सकता है on on a conservative side. And ये जो मार्जिन है यहाँ पे that that are very high. So लगभग ट्वेंटी परसेंट से भी कंटिन्यूसली कंपनी ऊपर ही कर रही है मार्जिन्स एंड कंपनी का गाइडेंस भी ये है कि ट्वेंटी परसेंट तो मिनिमम मार्जिन्स वो इस सेगमेंट में आ, कर ही सकते हैं। इसके अलावा जो कंपनी का Electronics Division है वहाँ पे वो लोग काफ़ी बुलिश है in terms of revenue because it is again a very high turnover business और यहाँ पे मार्जिन्स थोड़े से कम है, लेकिन कंपनी का ये भी कहना है कि वो जो मार्जिन्स है वो नेक्स्ट ईयर में seven to seven and half percent यानी कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में सेवन एंड हाफ परसेंट का यहाँ पे EBITDA मार्जिन्स इस सेगमेंट से आ सकता है। सो, ऐसा कंपनी का कहना है। किसी भी कंपनी को जब हम अच्छी बातें ऐसी सारी चीज़ें हमने अच्छा अच्छा देख लिया कि प्रॉस्पेक्ट्स तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन रिस्क क्या है, because every investment is associated with risk. तो रिस्क भी समझते हैं इस सेगमेंट के लिए, इस कंपनी के लिए एंड इस इंडस्ट्री के लिए क्या क्या रिस्क है। तो सबसे पहले तो रॉ मटेरियल वोलेटिलिटी है। तो हमने देखा कि पूरा ही Consumer Durables मार्केट जो था वो पोस्ट कोविड सबसे ख़राब परफॉर्म किया है उन्होंने। तो वहाँ पे जो रॉ मटेरियल की वोलेटिलिटी है वो एक सबसे बड़ा रिस्क है जो मटेरियलाइज हो गया था in the post Covid period. उसके अलावा एम्बर एंटरप्राइजेस का जो क्लाइंट कंसंट्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो जो एसीज में इनका जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है तो उस वजह से ही जो एक ट्रेडिशनल इनका बैकग्राउंड था, लास्ट टू डेकेड से ये लोग एसीज बना रहे हैं, तो उस वजह से ये कंपनी को जो मेजर एसी प्रोवाइडर्स है वो इनके मेजर क्लाइंट्स है and they contribute to the majority of their revenue. लेकिन कंपनी ने काफ़ी सारे एक्विजिशंस किए आफ्टर इट्स लिस्टिंग इन 2018, तो उससे उन्होंने backward integration भी स्ट्रॉन्ग किया एंड जो क्लाइंट कंसंट्रेशन है उसको भी काफ़ी अच्छे से डाइवर्स किया, डाइवर्सिफाई किया है।
एक और चीज़ है कि अनसीजनेबल वेदर जो होता है, तो Q one F Y twenty four की अगर हम बात करें तो वहाँ पे अनसीजनेबल अनसीजनल रेंज के वजह से uh, जो एसी का सेल है सेकेंडरी मार्केट में या मतलब जो सेकेंडरी लेवल पे या uh, वो जो सेल है वो काफ़ी ज़्यादा कम रहा था, तो वो एक मेजर इम्पैक्ट देखने को मिला था because of those unseasonal monsoons. तो इसी वजह से ये जैसे ये कंपनी एसी पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है, अभी भी almost two third of the revenue is coming from this segment, तो ये एक इंपॉर्टेंट रिस्क हो सकता है for anyone who is tracking this company. So next so the next important risk is the in house manufacturing. जो uh, जो ये जो एसी ब्रांड्स है वो लोग खुद की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ चालू कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल हैवेल्स ने अभी लॉयड के जो सेगमेंट है उनका, उसमें काफ़ी बड़ा एक केपेक्स किया है जिसमें मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी उन्होंने काफ़ी हद तक के बढ़ाई है। तो ऐसे ही कई सारे ब्रांड जो है अभी उनकी या तो रिसेंटली जो उनके न्यू फैसिलिटीज़ है वो रेडी हो गए and there are two major customers of Amber Enterprises जिनके manufacturing facilities F Y twenty five में कमेंस होने वाली है। तो इन सब की वजह से एम्बर के रेवेन्यू पे थोड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है, बट यहाँ पे चीज़ ऐसी होगी कि ऐसा नहीं होगा कि सारा ही रेवेन्यू चले जाए, मे बी जो पूरा एसी बनाने का कॉन्ट्रैक्ट था उसकी जगह कंपोनेंट्स पे कॉन्ट्रैक्ट पे वो ये कस्टमर शिफ्ट हो जाएंगे। एंड मैनेजमेंट का भी यही कहना है कि उनको एक स्ट्रक्चरल शिफ्ट दिख रहा है from AC to AC component and they are again guiding कि जो आगे जाके एसी कंपोनेंट्स का जो सेल रहेगा वो ऑन अ बेटर साइड रहेगा as compare to the R A C segment. एक और चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है बिकॉज uh, जो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स है, हमें पता है कि China is a very competitive market और चाइनीज़ प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो uh, बहुत ज़्यादा चीप प्राइस पे मिलते हैं and same is the case in this industry. तो जो कंपोनेंट्स एम्बर बनाता है उनके जो चाइनीज़ काउंटर पार्ट्स है वो काफ़ी लो प्राइस पे इंडिया में सप्लाई करते हैं, लेकिन because of the impact of custom duty अभी एम्बर एंटरप्राइजेस के जो प्रोडक्ट्स हैं वो ऑन अ बेटर साइड आते हैं। तो इसी वजह से एम्बर एंटरप्राइज पे अभी चाइनीज़ कंपटीशन का कोई इफेक्ट नहीं है। लेकिन अगर ये कस्टम ड्यूटीज़ में कोई भी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ में चेंज आते हैं तो उस उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट एम्बर एंटरप्राइज के रेवेन्यू पे पड़ सकता है। So this was a short video on Amber Enterprises. अगर आपको इस कंपनी का डिटेल्ड एनालिसिस चाहिए है तो वो ऑलरेडी हमारे Stock-o-meter के प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, तो please visit our Stock-o-meter platform and ऐसे ही और फंडामेंटल एनालिसिस के लिए Yadnya Investment Academy के साथ बने रहिए। Thank you.